हेलो दोस्तो स्वागत है आप सभी का मेरे यूटूब चैनल पे जिसका नाम है विकेज गुरू ग्यान और दोस्तो आज हम आ चुके हैं गुर्द्वारा श्री जोती सरूप साहिब जो कि श्री फतेगड साहिब पंजाब में पढ़ता है जैसा कि मैंने आपको अपनी पिछल गुर्द्वारे के दर्शन किये जहां पर गुरुगोविन सिंग जी के दो चोटे सहव जादों को सरहिंद के नवाव वजीर खान ने जिन्दा दिवार में चिनवा दिया तो फिर अगर आपने वो मेरी पिछली वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो पहले आप वो वीड जो देखनी पड़ेगी क्योंकि जो चोटे सहव जादे जब वो शहीद हुए और माता गुजरी ने अपने प्रान त्याग दें तो उन तीनों का जो अंतिम संस्कार हुआ वो इसी स्थान पर हुआ तो मैं आपको इसका इतिहास भी बताऊंगा चलो चलते हैं में गुर्द गुर्द्वरे का इतिहास ये क्यों बना ब्ंक्तECT दोस्तों दिसंबर 1704 इसली को मुगल ह्कूमत द्वारा गुकूरु गोविन जीक के दो चोटे सहव जादो बावा जोरावर सिंग जी और वावा फते सिंग जीको अपना धर्म ना छोड़ने के कारण दिवारों में जिं जमीन पर सहिब जादो और माता गुजरी जी का संसकार नहीं किया जा सकता। यह भी हुकम दिया गया कि उनका संसकार केबल चैदरी अट्टा से जमीन का प्लाट खरीद कर ही किया जा सकता है। चर्दावान धनवान सिख दिवान टोडर मल अपनी जिन्दगी को फत्रे में डाल कर आगे आये और पूरे संसकार करने के लिए जितनी जमीन चाहिए थी उस पर सोने के सिख्के खड़े कर दिये। एक अनुमान के अनुसार उस जमीन को खरीदने के लिए लगवग 78,000 सोने क सिखों की आवशक्ता थी, जिसकी आज के सोने के सिखों की तूलना में एक बहुत बड़ी कीमत बनती है। जमीन की कीमत चुका के सेट टोडर मल ने तीनों बाबा जोरावर सिंग, बाबा फते सिंग और दादी माता गुजरी जी शहीदों के संसकार के लिए जरूरी परव निर्मान करके दिवान टोडर मल सिख इतिहास में सदा के लिए अमर हो गए। उनकी इस नेक और अद्वु सेवा की याद को ताद्या रखने के लिए एक विशाल संगत हाल का निर्मान किया गया है, जो उनके परती सिख भाहिचारे का आदर का परतीक है। दोस्तों यह था इस गुर्द्वारे का इतिहास और मैं आपको यहाँ पर एक बात और बता दूँ कि जो बाबा जुरावर सिंग जी और बाबा फते सिंग जी की शहादत का बदला जो लिया था वो बंदा सिंग बहादुर ने लिया था वो 1710 हिस्वी में उनके दौरा सरह हिंद पर बिजय पाकर उनकी शहादत का बदला ले लिया और वजीर खान को मार दिया गया उस दौरा तो फतेगड जो नाम पड़ा है वो इसी कारण पड़ा है फते का मतलब होता है विक्ट्री जीत तो यहाँ पर जीत प्राप्त की थी तो इस लिए इस शहर का नाम परे के दर्शन वाहिगुरुजी का खालसा वाहिगुरुजी की फते अब चलते हैं बाहर और यह देखिए सामने स्रोबर दिख रहा है जो श्री जोति शुरूप साहिब में बनाया गया है स्रोबर की अपनी महत्ता है जो कि मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया ह सेञी को पिजल को बनोग कि में बताय स्रोबर शोर्बर येवं को बताय स्रोब प्रोबर रहां है जनी मsınız परादीन हरा झाल भालसा हूू कि पितिके कि रहालों अब लेते हैं कड़ा परशाद और फिर चलते हैं बाहर और यदि आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे इस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले सब्सक्राइब करने के लिए यूटूब पर जाएं और सर्च करें वीके गुरू ग्यान और जो रेड़ वाला बटन है उसको प्रेस करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद थेंक्यू झाल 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 में ऩुट